नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। इस रिपोर्ट में बात हो रही है महाराष्ट्र की सियासत को लेकर। देखा जाए जून के आखिरी से ही जो सियासत है महाराष्ट्र की वो लगातार गर्माती हुई ही नजर आई है। लगातार देखा जा रहा है कि उद्धव शिंदे लड़ाई इसी तरीके से बरकरार है और कब तक रहेगी इसका कोई जवाब नहीं। लेकिन अब 23 जनवरी बहुत अहम दिन माना जा रहा है क्योंकि उस दिन अध्यक्ष पद का कार्यकाल खत्म हो जाएगा uddhav thackeray का। तो कहा यह जा रहा है कि उसके बाद कौन बनेगा अध्यक्ष, बड़ा सवाल यहाँ पर बना हुआ है। अगर साफ तौर पर देखा जाए तो शिवसेना यहाँ पर दो गुटों में बट गई, शिंदे और यहाँ पर उद्धव। शिंदे गुट का साफ तौर पे कहना है कि अब असली शिव सैनिक हम लोग हैं, हमारी शिवसेना असली है, तो अध्यक्ष पद भी हमें ही मिलना चाहिए, हमें ही उस पर अपना उम्मीदवार खड़ा करना चाहिए। इस तरीके की बात यहाँ पर सामने आई। लेकिन अगर देखा जाए उद्धव गुट की तरफ से तो उनका साफ तौर पर कहना है कि उद्धव थे, उद्धव है और उद्धव ही रहेंगे, यानी कि उनसे कोई भी पद नहीं छीन सकता। लेकिन तेईस जनवरी बहुत ज़्यादा अहम दिन माना जा रहा है। वही चुनाव आयोग की बात की जाए तो चुनाव आयोग ने एक बार फिर तीस जनवरी की तारीख दे दी। चुनाव आयोग लगातार शांत बैठा है और उस शांति पर यहाँ पर अब aaditya thackeray और संजय राउत का लगातार गुस्सा फूटता हुआ नजर आया है। वही संजय राउत जो कल यहाँ पर भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी के साथ नजर आए थे और तब ऐसा लगा कि शायद यहाँ पर जो नाराजगी थी कांग्रेस और शिवसेना के बीच में, यानी उद्धव गुट के बीच में, क्या वो नाराजगी कम हो गई? देखिए वो मुद्दा तो अलग है, लेकिन बात यहाँ पर चुनाव आयोग की की जाए तो लगातार चुनाव आयोग तारीख पर तारीख दे रहा है। यहाँ पर तारीख का इंतजार कितना करेंगे uddhav thackeray, इसको लेकर उनके समर्थकों में जो बचे खुचे लोग उनके साथ है उनका गुस्सा लगातार फूटता हुआ नजर आ रहा है। अब इस बीच जो बड़ी जानकारी सामने आई है वो साफ तौर पे ये कहा जा रहा है यहाँ पर शिंदे गुट की तरफ से कि कि चुनाव आयोग के सामने तर्क दिया कि वह असली शिवसेना है और निर्वाचित प्रतिनिधि के साथ है और एक निर्वाचित पार्टी की मान्यता उसे प्राप्त वोटों पर निर्भर करती है। क्योंकि अगर देखा जाए तो शिंदे गुट का बार बार यही कहना है कि हमारे पास अच्छा खासा बहुमत है, वो आप सांसद ले लीजिए, विधायक ले लीजिए, कार्यकर्ता ले लीजिए, नेता ले लीजिए, किसी को भी ले लीजिए, हमारे पास अच्छा खासा बहुमत है और असली शिव सैनिक हम ही कहलाएंगे, क्योंकि हम ही वो लोग हैं जो बाला साहेब ठाकरे जी की राह पर लगातार चलते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पर उद्धव वो सारी चीजें भूल चुके हैं। तभी तो एक बार फिर से अनाउंसमेंट यही हुई कि आने वाले चुनावों को लेकर जो दो हज़ार चौबीस के है उसमें एमवी एक बार फिर से साथ में लड़ता नजर आएगा, एक बार फिर से उसी मजबूती के साथ यहाँ पर दिखाई देगा। साथ ही साथ आखिरी में आपको बता दूं कि यहाँ पर अभी सुनवाई लगातार चल रही है और aaditya thackeray का साफ तौर पे कहना है कि शिवसेना हिंदू हृदय सम्राट शिवसेना प्रमुख बाला साहेब ठाकरे और पार्टी अध्यक्ष uddhav thackeray और सभी शिव सैनिक के हमारे पक्ष में फैसला होगा, एक उम्मीद यहाँ पर लगाई जा रही है। तो आपको लगता है कि तेईस जनवरी को यहाँ पर जब कार्यकाल खत्म हो जाएगा uddhav thackeray का, तो क्या उनसे अध्यक्ष पद छीन लिया जाएगा या फिर यहाँ पर आगे भी वो कंटिन्यू रखते नजर आएंगे? इस पर राय जरूर दीजिएगा और बाकी ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।